है आज हम लोग यहाँ पर सीखने जा रहें कुछ स्कुयर ट्रिक्स के लिए हम लोग यूज करने वाले जो फॉर्मुला वो है यह इस सबी को आते हैं फॉर्मुला है एक प्लॉस बी का गौल स्कुर इस इपल तो a square फ्लस 2 a b लेकिन इस ट्रिक को यूज करने के लिए हमें इस order में formula लिखना है हमें ऐसे नहीं लिखना है कि a square plus b square plus 2ab हमें लिखना है a square plus 2ab plus b square तो कैसे हम लोग इसे लिखेंगे अब हम लोग समझने जारे हैं जैसे अगर हमें करना है 23 का whole square तो यहां देखें question हमने यहां पर लिख रखें यह सारे हम किसी trick से करने वाले हैं तो 23 का square करने के लिए हम लोग इसको दो part में ऐसे break कर देंगे ठीक है तो 2 बन जाएगा a और 3 बन जाएगा b तो आप जानते हैं 2 का square कितना होता है 4 और यह रहा 2ab तो 3 2 जा 6 2 जा 12 तो यहां पर आप लिखें ऐसे 12 और यहां पर लिखा 3 का square 9 फिर से एक बार समझे हैं लोगों ने क्या किया हमें निकालना है 23 का square तो हमने इसे break कर दिया दोनों digit को 2 को अलग किया 3 को अलग किया 2 को बोला a 3 को बोला b तो formula के हिसाब से पहले लिखना है a square तो 2 का square 4 होता फिर करना है 2ab यानि दोनों को multiply करो 3 2 जा 6 2 जा 12 और फिर करो b का square जो की है 9 अब यहां बहुत ध्यान देने वाली चीज है कि अब हमें लेनी है इधर से केवल unit digit तो जैसे यहां पर है 9 तो हम लोग यहां लिखेंगे 9 अब 12 है यहां पर तो 12 की लेनी हमें unit digit 2 और फिर हमें इस 4 को add कर देना इसमें तो यह आ गया हमारा answer 529 तो 23 का square जो है वो है 529 ठीक है तो समझ गया इसको तो अगर नहीं समझ में आया तो एक नया question लेते हैं हम लोग 24 का square करने जा रहे हैं तो बहुत ही fast करिया 2 का करना है आपको square फिर ऐसे एक length ही चेए फिर 4 तू जा 8 तू जा 16 2 ए भी किया ही हम लोग ने फिर किया 4 का square 16 अब यहां ध्यान दीजिए 16 का लेना है केवल unit digit 6 अब इस 1 को इसमें add कर दो 17 17 का भी लेना है unit digit 7 और 1 को add कर दो 5 और आगे square 576 जब आप इसे बहुत fast करने लगेंगे तो आप mentally यह सारे square निकाल सकते और 35 का square करने के लिए मैं तुम्हें दूसरी trick बताने जा रहा हूँ 35 का square करना जब भी किसी भी number के आखरी digit अगर 5 हो तो इसका square करना बहुत easy होता है 5 का square आप लिखे 25 और 3 4 जा 12 तो क्या जाएगा 12 25 तो देखिए तो इसको मैं समझाने के लिए एक और example ले लेता हूँ माल लीजे आपको करना है 45 का square तो आपको 5 का square 25 लिखना है और जो भी digit यहां दी हो उससे बड़े नंबर से multiply करके direct लिख दीजिए जैसे 5 4 20 45 का square कितना हो गया 20 20 25 ठीक है तो आपको यहां तक समझ में आ गया अब हम लोग करने जा रहे 36 का square तो यहां पर लिख रहे है हम लोग 36 का square क्या करें हम लोग 3 का square 9 6 3 जा 18 into the 36 और यह रहा 36 तो फिर क्या करें हम लोग एक digit लिखेंगे इसका unit digit 6 और 36 plus 3 39 उसका भी unit digit लिखेंगे 9 और 3 जाएगा इधर 1296 तो यह आगे 36 का square तो आप देख रहें कि एक line में answer हम लोग यहां लिख पा रहे हैं अब हम लोग करने 279 का square तो हम लोग काफी practice यहां पर कर रहें बहुत सारे question करने का यह मकसद है कि आपको practice हो जाए आपको भी अलग-अलग जो है number लेके इसको जब आप सीखेंगे और ज्यादा से ज्यादा practice करेंगे तो आप daily इनको use कर सकते हैं तो जैसे अब हम इसे करने जाएंगे तो क्या करना हमें 7 का square 49 7 9 जा 63 63 का double 126 और 9 9 जा 81 तो फिर क्या करना हमें 8 digit लेनी इसकी 1 126 8 134 4 लेना है 13 को 49 में जोडना है तो कितना हो जाएगा 62 तो 6 2 4 1 यह रहा आपका answer इसी तरीके से हम लोग अब try करने जा रहें 88 का square 88 का square करने के लिए क्या करना होगा कौन सी 2 digit अलग करनी 8 और 8 तो यह हुआ इदर 64 और 8 8 जा 64 का double 128 और फिर से इदर आया 64 तो आपको लिखना है 4 134 को भी आपको लिखना है 13 और 13 का 64 आप add कर दीजे इसमें आ जाएगा 77 तो answer आ गया 77 44 ठीक है तो यह रहा हमारा 2 digit का square करना हो यह method 2 digit पे ही नहीं खतम होता है यह method हम लोग इसे extend करके जो है 3 digit के लिए भी जाएंगे अब हम लोग सीखने जा रहे हैं आखे 3 digit का square कैसे करें इस टेकनिक के साथ तो 3 digit का square करने के लिए आप यहां पर बहुत ध्यान से देखे अब हम लोग इसको 2 part में break करेंगे इस बार 8 digit लिया इधर और दूसरी digit हम लोगों ने लिया दूसरी side अब क्या करना है फिर वैसे ही करना है हम लोगों को 11 का square 121 और 11 3 जा 36 11 into 3 33 2 जा 66 तो यहां पर लिखें आप 66 और 3 का square कितना होता है 9 तो यहां लिखे 9 66 का भी लिखे 6 और 121 में 6 करेंगे तो 12769 फिर से देखें क्या किया गया 11 का square 121 फिर 2 A B होता है यहां पर 11 into 3 33 फिर 2 से multiply करेंगे 66 और 3 का square हो गया 9 तो यहां पर उतारे unit digit ही उतारते हैं लोग तो लिए 9 66 का भी unit digit आप उतारे है 6 और इस 6 को आप 121 में add कर दीजे और पूरा नमबर लिख दीजे 12769 तो यहां पर हम लोग एक दूसरा method यूज करके इसी को कर सकते हैं अगर हम इसको यहां ना break करके और ऐसे break कर दें तो फिर देखते हैं हम लोग यही same answer लापाते हैं कि नहीं तो उसके लिए क्या करना आपकी बाहर यह बन गया यह तो आ गया 1 फिर 13, 1 जब 13 और 2, 26 और 13 पर स्कॉयर है 169 तो अब आप देखे की क्या करना है जब हम लोग इधर 2 डिजिट लेते हैं तो इधर भी हमें 2 डिजिट उतारना होता है तो ध्यान रखिए क्या करना है अगर इधर ले रहे हैं 2 डिजिट तो इधर उतारना होगा 2 डिजिट इसके पहले हम लोग केवल 1 डिजिट ले रहे थे इसलिए हर बार unit डिजिट उतार रहे थे तो क्या करेंगे यहां से उतार यह है 69 अब इसको add कर दे 27 और 1 क्योंकि 2 डिजिट उतार नहीं थे जो है कॉन से ट्रिक लगाएं तो अब यहां देखने जा रहे हैं हम लोग 414 का square तो देखिए 414 का square अगर मैं इसको break करता हूँ 41 और 4 मैं तो फिर आपको आना चाहिए 41 का square जो कि आपको नहीं आता है तो इसलिए हम लोग अगर इसको break करते हैं ऐसे तो अब आपको दोनों के square आते 4 का square भी आता है 14 का square तो इसलिए मैंने आपको ये 2 method बताए जहां पर जैसी जरूरत हो आप उसके हिसाब से method लगाईए तो 4 का square होता है 16, 14, 4 जग अब यहां पर 112 56 का डबल कर दिया हम लोगों ने 112 का square होता है 196 अब यहां से लेनी है 2 digit तो हम लोगों ने उताली 2 digit 112 में 1 add किया तो हो गया 113 तो आपको लेनी है 2 digit तो 113 1 यहां गया तो 17, 13, 96 तो आप देख रहें कितना बड़ा square है जो हम एक line में लिख रहे हैं ठीक है तो यह बात यहां बहुत ही important है बहुत सारे आप question try करिए जिससे कि आपकी यह practice जो है लगादार होती रहे अब हम लोग देखने जा रहे है 991 का square अब आप यहां देखिए 991 को अगर हम लोग break करें तो अगर हम ऐसे break करते तो एक तरफ आएगा 9 और दूसरी तरफ आएगा 91 और अगर हम लोग इसको ऐसे break करें तो एक तरफ आएगा 99 और दूसरी तरफ आएगा 1 दोनों ही square हमको नहीं आते है नहीं हमें आता 91 का square नहीं हमें आता है 99 का square तो इस type के questions के लिए हम लोग एक नया method हम यहां अप्लिकेशन कैसे करते हैं हम लोग आज सीखेंगे कि इसको फाइदा कैसे उठाया जाया है इस formula का तो यहां आप देखें कि a square minus b square को लिखा जा सकता है a minus b into a plus b ठीक है अब यहां आप देखें कि यह है तो square तो इसी square को हम लोग यहां use कर सकते हैं यानि कि b square को आप धर बेजिए तो यह हो जाएगा a minus b into a plus b plus b square तो यह बन गया a का square तो आप कैसे आखें हम लोग इसे यूज करेंगे देखते हैं हम लोग 991 का square अब हमें निकालना है तो यह method हम लोग तब यूज करते हैं जब किसी base के पास हो यानि कि 10 के पास का number हो या 100 के पास का number हो या 1000 के पास का number हो तब हम लोग इस formula को use कर सकते हैं तो अब हम लोग देखेंगे कि कैसे इस formula को use करें तो आप देखें 991 किस number के close है 1000 के close है तो अब हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले हैं एक को लेंगे हम लोग हमें लाना है 991 तो हम यहां पर करेंगे थाउजेंड 900 आप पहले देखिए कि 1000 में 991 कितना कम है तो 9 कम है तो आप यूज करिए इस तरीके से 991 माइनस 9 और 991 प्लस 9 और जितना आपने कम किया है उसको कर दीजे इसमें 9 स्कूरre ठीक है समझ में 991 का हमें स्कूरर निकालना है और यहाँ यहां पर 9 तो यानि हम लोग इसे कैसे लिख रहे हैं इसको हम लोग कुछ इस तरीके से 1000 माइनस 9 में 991 होता है तो वहाँ से हम लोग 9 ला रहे हैं ठीक हैужो 9 का, कि करेंगे तो नाइन गठाएंगे तो के पूरी माइंड में की जा सकती है बहुत ज़्यादा प्रेक्स आप करेंगे तो आपको pen से लिखने के भी जरूरत नहीं है अब जैसे हम लोग देख रहे है 987 का square तो आप देखें कि 1000 से कितना छोटा है यह है 13 छोटा 1000 से तो अब आप क्या करेंगे आपको करना है जैसे यहाँ पर निकालना हमें 987 का square तो देखें कि 1000 से कितना छोटा है तो यह छोटा है 13 तो आप उसी नंबर को इसमें घटा दीजिए और उसी नंबर को इसमें जोड दीजिए अब जब आप जोडेंगे तो वो बनेगा 1000 और 13 का square करना है 169 तो अब आप इसको गटाएंगे तो आएगर 974000 और ब्लस 169 तो कितना होगे आप 974169 एंसर यह रहा आपका एंसर 974169 तो देखें अब हम लोग एक और question करने जा रहे है जो कि 353 का whole square है तो आप देख रहे हैं काफी बड़ा नंबर है 35353 का square करना तो कैसे break किया जाए तो जब भी आप देखें कि बीच में है 5 डिजिट तो आप कैसे करिए 35 और 3 ऐसे लिख दीजे अब लोग first method से इसको करने जा रहे है तो 35 का square बहुत ज़ल्दी निकाल सकते कैसे मैंने आपको भी पता है तो कि 5 का square करना है उससे बड़े नंबर से इसको multiply करना है तो कितना हो जाएगा 1225 और यहाँ पे 35 इंटू 3 होता है 105 उसका double है 210 और यह रहा 9 अब एक डिजेट हम लोग यहां लिखेंगे 9 यहां से उतारेंगे एक डिजेट जो की हो गया 0 24609 तो आप देख रहे हैं कि math बिलकुल magic ही तरह है और कैसे बहुत इजली हो रहा अगर आप यह सारी technique सीखेंगे तो आपका interest भी math में बनेगा और आपकी calculation भी fast होगी जो आपको कोई भी exam निकाने में मदद करने वाली है अगर आपको यह video पसंद आया है तो please like करे, share करे और subscribe करे